पिछले पार्ट में मास्टर लिंग साओ भी अपने पावर का यूज करके हुआंग के ऊपर अटैक करने लगे थे, जिसके बाद हम देखते हैं कि हुआंग अब इनके पावर के सामने ज्यादा कुछ नहीं कर पाता और फिर वो गुस्से में आकर हाओचेन और उसके साथियों के ऊपर भी अटैक कर देता है। लेकिन यह देखते ही मास्टर लिंग साओ इसके पावर से इनको जख्मी होने से बचा लेता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि हुआंग के दोनों गार्ड भी अपने पावर का यूज करके इनके ऊपर अटैक करने लगते हैं, जिसे देख डूजी हैरान होते हुए कहता है कि ये दोनों गार्ड तो असल में लेवल एट में है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि अब इनके पावर के बीच में बहुत ही शानदार टक्कर होने लगती है, जिसके बाद मास्टर लिंग साओ कहता है, कमांडर हुआंग तुम तो सच में बहुत ही टफ हो और डीमन एम्परर के बिना ही तुम इतने शानदार तरीके से फाइट कर रहे हो। तब इस पर हुआंग उससे कहता है कि तुम्हारे साथ में डील करने के बाद मैं इनको भी थोड़ा सा मजा चखाऊंगा और फिर उसके बाद मैं उन सभी को सेफ तरीके से फैंटेसी पैराडाइज में भेज दूंगा। लेकिन तभी इसी वक्त हम देखते हैं कि यहाँ के लेक में कोई बोट आने लगती है, जिसे देख मास्टर लिंग साओ तुरंत अपने पावर का यूज करना बंद कर देता है। तब इस पर हुआंग उससे कहने लगता है कि तुम तो अभी इतना टफ बनने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन अब तो ऐसा लगता है कि केवल तुम्हारी जुबान ही ज्यादा चलती है। लेकिन वहीं अब उस बोट में एक एल्डर यहाँ पर आ गए थे, जिसे देख मास्टर लिंग साओ हुआंग से कहता है कि तुम वहीं पर खड़े रहना। तब इसकी ऐसी बात सुनकर हुआंग उससे कहता है कि आखिरकार तुम कहना क्या चाहते हो। तभी अचानक से हम देखते हैं कि वो एल्डर अपने पावर का यूज करके हुआंग के दोनों गार्ड को बहुत ही आसानी से पकड़ लेता है, जबकि हुआंग किसी तरह से उसे बचने में कामयाब हो गया था, जिसे देख हाओचेन कहने लगता है कि इस ओल्ड मैन ने तो अपने पावर का यूज करके लेवल एट वाले डीमन ड्रैगन को इतने आसानी से पकड़ लिया। वहीं हुआंग मास्टर लिंग साओ के ऊपर गुस्सा होते हुए कहता है कि तुम मेरे लोगों को वापस करो। तब इस पर मास्टर लिंग साओ उससे कहता है कि इसमें मेरी कोई भी गलती नहीं है, क्योंकि फैंटेसी पैराडाइज जब ओपन होता है तो केवल लेवल सेवन से कम वाले लोग ही लेक के पास में जा सकते हैं, और अगर तुम्हें मेरे ऊपर यकीन नहीं है तो तुम खुद इसे ट्राई करके देख लो। अब इसके वजह से हम देखते हैं कि हुआंग भी इसके बारे में कुछ नहीं कर पाता और फिर कहने लगता है कि यह ओल्ड मैन कोई इंसान नहीं है, और फिर इसीलिए वो हैरान होते हुए कहता है कि आखिरकार वो है कौन। लेकिन वहीं अब उस ओल्ड मैन ने फैंटेसी पैराडाइज में जाने के लिए पोर्टल को ओपन कर दिया था और फिर इनसे कहता है कि जो बीस लोग जाने वाले हैं वो आगे आए। तब इसके बारे में सुनकर हुआंग अपने लोगों से वहां पर जाने के लिए कहता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि उसके लोग वहां पर जाने लगे थे और इसी के साथ हुआंग अपने लोगों से कहता है कि तुम मिशन के बारे में अच्छे से याद रखना। वहीं मास्टर लिंग साओ भी कहता है, मैं उम्मीद करता हूँ कि तुम सभी वहाँ से कुछ न कुछ हासिल जरूर करोगे, लेकिन इसी के साथ तुम्हें वहाँ पर बहुत ही केयरफुल रहना होगा और इसी के साथ तुम ट्राई करना कि तुम जल्दी से वहाँ से वापस आ जाओ। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसकी बात सुनकर वे सभी भी पोर्टल के ऊपर आकर खड़े हो जाते हैं। लेकिन तभी इसी वक्त यहाँ पर हाओचेन को प्रिंसेस यूई नजर आती है, जिसके बाद वो इसे देखते ही याद करने लगता है कि प्रिंसेस यूई ने उसे कहा था कि अगर हम फैंटेसी पैराडाइज में फिर से मिलेंगे तब उस वक्त मैं वहाँ पर तुम्हें बहुत बड़ा गिफ्ट दूंगी। लेकिन असल में हाओचेन को इसके बारे में कोई भी अंदाजा नहीं था कि वो यहाँ पर इसके साथ में क्या करेगी, इसीलिए वो डिसाइड करता है कि उसे इस जर्नी में बहुत ज्यादा केयरफुल रहना होगा। तभी वो एल्डर इनसे कहने लगता है कि फैंटेसी पैराडाइज नेचर गॉडेस के द्वारा छोड़ा गया एक टेम्पल है, जो कि होली डीमन कॉन्टिनेंट के रिप्रोडक्शन की ओरिजिन है, जहां पर कि चारों सीजन बिल्कुल एक साथ में एग्जिस्ट करते हैं। इसके अलावा वहां पर दिन और रात भी एक साथ में होते हैं।
और इसीलिए वहाँ की सभी चीज एंडलेस है। इसके बाद वो अपने पावर का यूज करते हुए इनसे कहता है कि तुम सभी नेचर गॉडेस के रूल्स को फॉलो करना, जबकि मैं यहाँ पर तुम सभी के आने का वेट करूंगा। अब इतनी बात कहने के बाद हम देखते हैं कि उसने फैंटेसी पैराडाइज को ओपन कर दिया होता है और फिर इनसे बताता है कि तुम सभी वहाँ पर तीन दिनों तक बहुत ही आसानी से घूम पाओगे, लेकिन तुम स्पिरिचुअल फर्नेस को कल्टीवेट कर पाओगे या नहीं कर पाओगे यह तो बिल्कुल पूरी तरह से तुम्हारे किस्मत के ऊपर है। इसके बाद हम देखते हैं कि वो एल्डर यहाँ पर फिर से अपने किसी पावर का यूज करने लगा था, जिसके बाद इन सभी के बॉडी के अंदर से कोई पावर लाइन बाहर आने लगती है और अब इसे देख वे सभी पूरी तरह से हैरान हो गए थे। लेकिन तभी अचानक से हम देखते हैं कि वे सभी यहाँ से टेलीपोर्ट भी हो जाते हैं, जिसके बाद वो एल्डर कहता है कि यह फैंटेसी पैराडाइज के रूल की लाइन है जो डिटेक्ट कर रहा है कि यहाँ पर एंटर करने वाला लेवल सेवन से नीचे है या नहीं है, और इसीलिए तुम जैसे ही टेस्ट को पास करोगे तुम्हें फैंटेसी पैराडाइज के किसी जगह पर ट्रांसपोर्ट कर दिया जाएगा। लेकिन इसी के साथ वो इनसे कहता है कि अगर तुम इस टेस्ट में फेल हो गए तब उसके बाद तुम्हें फैंटेसी पैराडाइज से निकाल दिया जाएगा और फिर उसके बाद तुम कभी भी यहाँ पर एंटर नहीं कर पाओगे। इसके बाद अगले सीन में हम यहाँ पर नेचर गॉडेस के स्टैचू को देखते हैं, जहाँ पर कि डीमन के ग्रुप का एक बंदा आकर खड़ा हो जाता है। इसके बाद हम देखते हैं कि वो अपने एक साथी को यहाँ पर आने के लिए कहता है, जिसके बारे में सुनते ही वो भी तुरंत यहाँ पर आ गया था और फिर उससे कहता है कि आपने जो भी करने के लिए कहा था मैंने उसे पूरी तरह से कंप्लीट कर दिया है, लेकिन असल में अब सभी लोग यहाँ पर इधर उधर फैल गए हैं। तब इस पर वो डीमन उससे कहता है कि इस बात से कोई भी मतलब नहीं है। जिसके बाद हम देखते हैं कि सैर भी टेलीपोर्ट होकर एक जगह पर आ गई थी, लेकिन असल में उसे कुछ भी पता नहीं था कि हाओचेन कहाँ पर टेलीपोर्ट हुआ है और इसीलिए वो जितना जल्दी हो सके उसे खोजने का डिसाइड करती है। लेकिन तभी हमें पता चलता है कि हाओचेन तो अभी भी वहीं पोर्टल के अंदर फंसा हुआ है, इसीलिए वो हैरान होते हुए कहने लगता है कि केवल मैं ही यहाँ पर क्यों फंसा हुआ हूँ और आखिरकार ये रूल लाइन मुझे डिटेक्ट क्यों नहीं कर रहा। पर तभी अचानक से हम देखते हैं कि इलेक्ट्रोलक्स के पावर के वजह से यहाँ पर एक बहुत बड़ा धमाका होता है, जिसे देख सभी लोग पूरी तरह से हैरान हो गए थे और वो एल्डर भी कहने लगता है कि आखिरकार यहाँ पर क्या होने लगा। तभी उसे पता चलता है कि ट्रांसमिशन चैनल तो किसी हायर लेवल के लॉ के वजह से डिस्ट्रॉय हो गया है और फिर इसीलिए वो तुरंत अपने पावर का यूज करके इसके बारे में चेक करने का डिसाइड करता है। लेकिन तभी उसे पता चलता है कि हाओचेन के पास में तो नेचर गॉडेस के जैसा ही कोई सिमिलर एग्जिस्टेंस है और फिर इसीलिए वो कहने लगता है कि इसी वजह से रूल लाइन ने उसे डिटेक्ट नहीं किया। लेकिन तभी इसी वक्त हम देखते हैं कि उस एल्डर को यहाँ पर नेचर गॉडेस की पावर दिखाई देती है, जिसे देखते ही वो हैरान होते हुए कहने लगता है कि कहीं आपने इसी के लिए तो हमें वेट नहीं कराया। इसके बाद हम देखते हैं कि वो एल्डर भी एक बीस्ट के रूप में ट्रांसफॉर्म होकर वहाँ पर चला जाता है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि हाओचेन भी टेलीपोर्ट होकर फैंटेसी पैराडाइज के अंदर आ गया था, लेकिन तभी अचानक से उसके बॉडी के अंदर कोई गोल्डन पावर आने लगती है, जिसे देख वो हैरान होते हुए कहता है कि यह क्या होने लगा। तो अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और इस पर एक कमेंट जरूर कर देना, और अगर आपने इसके पिछले पार्ट को मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो भी जरूर देख लेना।